एक्यूट फैरिंजाइटिस एक्यूट मतलब थोड़ा दिन क्रॉनिक मतलब तीन महीने से ज़्यादा। तो पहले मैं आपको नेसोफैरिंक्स पार्ट में वो आपका बताता हूँ। तो ये जो पिक्चर में इतना पार्ट जो है, ये है नाक, उसके पीछे के पार्ट जो है, ये है नेसोफैरिंक्स। तो इधर जब इन्फेक्शन होता है, वो हुआ नेसो नेसोफैरिंजाइटिस। तो ये ज़्यादा देर नाक का इन्फेक्शन होके उसी सेम टाइम में नेसोफैरिंक्स इन्वॉल्वमेंट हो सकता है, तो नाक के इन्फेक्शन के बाद भी हो सकता है। तो पेशेंट का कंप्लेन ये रहेगा, जैसे जुकाम है ऐसा ही नाक बंद रहे, नाक बंद है, नाक से पानी बह रहा है, सर दर्द है, और जब नेसोफैरिंजाइटिस हो जाएगा तो वो बताएंगे नाक के पीछे उनको इरिटेशन है, डिस्कम्फर्ट है और कभी-कभी दर्द हो रहा है। तो वो एरिया देखने के लिए नेसल एंडोस्कोपी करना पड़ेगा। जब नेसल एंडोस्कोपी करेंगे तो उधर थोड़ा लालागी रहेगा और थोड़ा पीप रहेगा, और इन्वेस्टिगेशन, बिना इन्वेस्टिगेशन ट्रीटमेंट शुरू करते हैं क्योंकि ये एक जुकाम का एक पार्ट है बस। तो अगर जो हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे तो टोटल काउंट, डिफरेंशियल काउंट ज़्यादा रहेगा और सी रिएक्टिव प्रोटीन का वैल्यूज एलिवेटेड रहेगा। सो इसका ट्रीटमेंट जो है जुकाम जैसा सेम, नेसल ड्रॉप्स नहीं तो स्प्रे यूज़ करना है तीन टाइम एक दिन में पाँच दिन के लिए। दर्द के लिए दो दिन की दवा, उसके बाद दर्द है तो लेना है, और गर्म पानी में स्टीम इनहेलेशन करना है। वो स्टीम इनहेलेशन जब करेंगे उसमें प्लेन पानी में भी कर सकते हैं, नहीं तो तुलसी लीव्स डाल सकते हैं, ऑल्टरनेटिव करके यूकेलिप्टस ऑयल, नहीं तो यूकेलिप्टस लीव्स, ऐसा बहुत सारा ऑल्टरनेटिव, नहीं तो टर्मरिक पाउडर डाल सकते हैं, रोजमेरी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, और commercially available over the counter pharmacy से कार्वोल प्लस, सिनारस्ट, सिनारस प्लस, नहीं तो टिंचर बेंजोइन, ऐसा बहुत सारा ऑल्टरनेटिव्स है। एक दिन में दो बार ऐसा पाँच दिन लेंगे तो आपको थोड़ा रिलीफ मिलेगा। अगर जो पाँच सात दिन में ठीक नहीं हुआ और प्रोग्रेस होके जा रहा है, नहीं तो सेम है तो प्रोग्रेस हो रहा है, तो एक कोर्स एंटीबायोटिक और उसके साथ में नेसल वॉश चाहिए, नहीं तो नेसल स्प्रे चाहिए। उसके नेसल स्प्रे यूज़ करने के बाद स्टीरॉइड नेसल स्प्रे यूज़ करना है। स्टीरॉइड नेसल स्प्रे दो पफ दोनों साइड में तीन हफ्ते के लिए मिनिमम। ये तीन नेसल वॉश नेसल स्प्रे इसलिए यूज़ करें कि नेसोफैरिंजाइटिस जो है इस ये नाक का प्रॉब्लम आने के बाद स्प्रेड होता है नेसोफैरिंक्स के साइड। तो जब तक नाक ठीक नहीं होगा तब तक नेसोफैरिंक्स ठीक नहीं होगा। इसलिए ये ठीक करने के लिए नेसल वॉश, और जिसको नेसल वॉश ठीक से नहीं हो रहा है वो नेसल स्प्रे यूज़ करें, सलाइन नेसल स्प्रे, उसके बाद स्टीरॉइड नेसल स्प्रे। ऐसा एक्यूट नेस नेसोफैरिंजाइटिस मैनेज किया जाता है। शुक्रिया।